तो दोस्तों, नाम कमाने में जितना समय लगता है, नाम गंवाने में उतना ही कम समय लगता है। साथ ही सालों की मेहनत भी पल भर में ख़त्म हो जाती है, जब अचानक से किसी वजह से आपकी, किसी वजह से आपकी बदनामी हो जाए। तो दोस्तों, ऐसा ही कुछ हुआ है, कुछ देखने को मिला है jalandhar के Kulhad Pizza Wale के साथ। तो आपको बता दें कि कुल्हड़ पिज़्ज़ा के नाम से मशहूर यह कपल इस टाइम बहुत ही परेशान है। और मामला यह है कि पंजाब jalandhar के रहने वाले कुल्हड़ पिज़्ज़ा को एक Video Viral हो गया है। साथ ही इसके बाद उनकी बुरी तरह से ट्रोलिंग शुरू हो गई है और उसके बाद उन्होंने पुलिस में भी शिकायत दर्ज करवा दी है। मामला इस हद तक चला गया है कि वे एक दूसरे का नाम लेते भी नहीं चूक रहे हैं। साथ ही बता रहे हैं कि उनका किसी ने जानबूझकर Video Viral किया है। Kulhad Pizza Couple आज बहुत ही फेमस हो गया है। इसके नाम Sehaj Arora और गुरवीन कौर है, जो कुल्हड़ पिज़्ज़ा बनाकर कुल्हड़ पिज़्ज़ा बेचते हैं। साथ ही अब की बार उनकी फेमस होने का कारण कुल्हड़ पिज़्ज़ा नहीं बल्कि उनकी वायरल MMS या वायरल VIDEO है। साथ ही आपको बता दें कि मामला इस हद तक बढ़ गया है कि उसका वे पुलिस तक भी पहुंच गए हैं। साथ ही उन्होंने एफआईआर भी दर्ज करवा दी है, क्योंकि कुल्हड़ पिज़्ज़ा वालों का एक प्राइवेट Video Viral हुआ है और उसके तुरंत बाद ही वीडियो आग की तरह फैल गया है। और साथ ही बहुत से लोगों ने भद्दे कमेंट भी किए। आपको बता दें कि बहुत से लोगों वाले ने तो मानना है कि बहुत से लोग कह रहे हैं कि ये, ये वीडियो इन्होंने खुद ही वायरल किया है फेमस होने के लिए, फेम कमाने के लिए। लेकिन दोस्तों, क्या आपको लगता है कि इससे वे अपना फेम कमा पाएंगे? साथ ही क्या आपको लगता है कि वे अपना फेम कमा रहे हैं या गंवा रहे हैं? तो आपको भी ध्यान रखना है कि अगर आपके पास भी ऐसे नाम से वीडियो आती है या वायरल मैसेज कोई आता है तो आप उसको कमेंट डिलीट करें या फिर रिपोर्ट करें, क्योंकि हर किसी की इज्जत होती है। चलो ठीक है, उनसे गलती में हुआ है या गलती में या कैसे भी हुआ है, लेकिन आपको अपनी तरफ से गलती नहीं करनी है। साथ ही Bageshwar Dham Sarkar भी यही कहते हैं कि अगर किसी के साथ ऐसा होता है तो उसका साथ देना चाहिए। गलती उन्होंने की है, लेकिन उसकी सज़ा उसकी वाइफ यानी गुरवीन कौर भी भुगत रही है। आखिर उसमें उसकी क्या गलती है? लेकिन उसको तो मना करना चाहिए। दोनों लोग पिज़्ज़ा बेचकर अपने ही घर चला रहे थे, साथ ही गुजारा भी कर रहे थे, अच्छा रेस्टोरेंट भी चल रहा था। लेकिन अचानक से उनके साथ ऐसा हुआ कि उनका दुनिया ही ख़त्म हो गई। वह उनको लग रहा है कि हमने ऐसा क्यों किया या जो भी हुआ। लेकिन साथ ही उन्होंने वीडियो बनाकर ये भी बताया कि उनको किसी ने धमकी भरे मैसेज भी किए थे, अगर ये Video Viral कर दूँगा नहीं तो इतने रुपए मुझे चाहिए। दोस्तों, आपको भी ध्यान रखना है कि अगर आपके पास भी ऐसी वीडियो आती है तो आपको तुरंत डिलीट कर देनी है या फिर रिपोर्ट कर देनी है, ताकि वीडियो आगे वायरल ना हो। वैसे तो दोस्तों, किस दिशा में जा रहा अपना देश, हर कोई फ़ोन के पीछे पड़ा है, वीडियो के पीछे पड़ा है, जो भी जहाँ भी व्लॉगिंग करना शुरू कर देता है, लेकिन उनको ध्यान नहीं रहता कि वे कैसी व्लॉगिंग कर रहे हैं, कैसी वीडियो बना रहे हैं। जैसे भी उनसे हुआ, ये गलती में हुआ या कैसे भी हुआ, उनको ध्यान नहीं रखा था, इसलिए उनके साथ ऐसा कुछ हुआ है। तो आपको ध्यान रखना है कि आपको कभी भी वीडियो बनाए तो ऐसा ध्यान करें कि किस हिसाब से हम वीडियो बना रहे हैं, किस हिसाब से नहीं बना रहे हैं। तो दोस्तों, Bageshwar Dham Sarkar भी यही कहते हैं कि उनको हमेशा अपने फ़ोन को संभाल के रखे, कभी भी ऐसी उटपटांग वीडियो ना बनाए। आपको ध्यान रखना है कि आगे से अपना भी ऐसा काम ना करें।